Hello everyone, स्वागत है आपका E-Mentors के YouTube चैनल पे जहां हम various computer exams related content deliver करने की कोशिश कर सकते हैं आप हमसे Facebook page के द्वारा भी जूट सकते हैं और Telegram group के से भी हमसे connect कर सकते हैं तो हम अगर यह इस वीडियो में discuss करेंगे English section जिसमें हम अपनी series को ही continue रखने के कोशिश करेंगे जिसका आज हम part 5 discuss करेंगे पहले 4 videos upload की जा सकी है तो इस वीडियो को देखने से पहले उस वीडियो को उन वीडियो को जरूर दिखियाएगा इस series की खास बात रहेगी 5-10 मिनिट में पूरा करने की कोशिश की जाएगी और bullet form में content को deliver किया जाएगा previous year questions के भी हैं आपर हम पास कुछ questions आपको दिखाए जाएगे exercises आपकी practice और brainstorming के लिए भी दी जाएगी तो हमारे पास जो दो words हैं वो है मेरे पास abbreviation और acronym मेरे पास दो words हैं अब हो क्या गया है यह हमारे पास आगे clouds of confusion यह बच्चा हमारे पास confusion हो चुगा की या इसके तरह आप भी सूचते होंगे कि abbreviation सही है या acronym सही है या दोनों एक ही है तो इस वीडियो में आपके सारे doubts clear हो जाएंगे तो हमारे पर पहला cloud जो आया है वो abbreviation cloud है जो पहली बूद और drop जो लेकर आएगा हमारे पास वो कहता है मैं meaning बताऊंगा meaning में कहता है short form of words representing whole words और phrases यहां पर जो में पास short word of words है कहने का मतलब किसी भी चीज को शुक्ष में करके represent करना चाहे हो कितनी भी बड़ी हो word हो या phrase हो पर छोटा करना ही में में पास क्या होता है abbreviation example से हैंप समझेंगे amount को हम लिखते हैं amt.verses को हम लिखते हैं vs. तो हमने क्या करें छोटा करन है तो इसका मतलब होता है में पाइग्जेंपली ग्रेशिया father को हम लिखते है fr.senior को हम लिखते है sr.junior को हम लिखते है jr.similarly doctor को हम लिखते है dr. और professor को हम लिखते है prf. तो यह छोटा करने के में पास तरीके हैं अब जो में पास confusion जो दूर करेगा आपकी abbreviation और acronym में व करेक्ट है pronunciation नहीं होगा initialism कहता है कि मेरे को जब भी आपको भी भी बोले तो आप बोलेगे letter by letter examples से आपको clear होगा examples में आपस CBI मैंने बोला अलग से C, B और I यह है मेरे पास CBI का logo Central Bureau of Investigation अलग-अलग बोलना पड़ेगा IRCTC बोला मैंने I को अलग, R को अलग, C को अलग, T को इसका मतलग होता है Indian Railway Catering and Tourism Corporation यह Indian Railways में आप Ticketing के लिए आपके भी खाना order करते हैं उसके लिए यूज किया होगा मेरे पास जो तीसरे example है वो होता है मेरे पास FAQ अलग-अलग बोला है F अलग, A अलग and Q अलग मतलग होता है इसका frequently asked question MLA M अलग, L अलग and A अलग pronunciation किया है मैंने इसका Member of Legislative Assembly, यह है मेरे पास Garwin Cage डिवाल जी, यह MLA हमेरे पास New Delhi Constituency के, यह Chief Minister भी है Delhi के, यह मेरे पाद अनिल बैजल जी है, यह हमेरे पास क्या है Lieutenant Governor है, यहाँ पर Lieutenant को छोटा करने के लिए हमने यूज किया है LT. ठीक है, तो यह मेरे पास अपके है Initialism, अब आता है acronym, acronym को समझे यहाँ पर, यहाँ पर जो बादल जगर्जा पहली बूद लेकर आया, कियता है मैं क्या हूँ, abbreviation का type हूँ, pronounced as if it were a word, इसको बोला है से जाता है कि यह क्या हो एक शब्द हो, और जब बोला जाएगा former new words, बोला ऐसे जब जाएगा तो एक अलगी type का words ही क्या ब बोलते time, तो एक example जो है मेरे पास NASA, आपने ऐसे तो नहीं बोला, NASA आपने बोला, NASA A की flow में बोला, तो एक नया word बन गया मेरे पास, इसका मतलब होता है, National Aeronautics and Space Administration, यह है मेरे पास US की agency, उसका logo, यहाँ पर मेरे पास ISRO, अब देखे कोई भी technical बंदी से आप मिलेंगे तो वो कहेगा हमेशा मेरे को ISRO, I, S, I, N, R, I, N, O, अलग, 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 अलग-लग करके बोलेगा, तो यह technically मेरे पास क्या हो गया मेरे पास यहाँ पर, initialism हो गया है, बट आप सुनेंगे मीडिया में भी आपने सुना होगा बोला जाता है, ISRO, तो उनके हसाब से क्या हो गया यह मेरे पास acronym हो गया मेरे पास यहाँ पर, तो यह मेरे पास बोलने के फरक पर depend कर रहा है, तो आप समझ गींगे conclusion किसलिए होती है, मेरे पास यहाँ पर तीसरा example जो आएगा, वो आएगा मेरे पास यहाँ पर, वो कहता है कि यहाँ पर मेरे पास है laser का example, laser का आपने बोला एकी शब्द में आपने इसको बोलने का प्रियास किया, लेजर, तो light amplification by stimulated emission of radiation, इसको भी तो छोटा ही किया जा रहा है, और बोला ही एकी flow में जा रहा है, रडार, आपने एकी flow में बोलने की कुशिश कि, इसका मतलब होता है, radio protection and ranging, तो ये सब के आहमें पर acronym, ये जो word है आपके लिए नया तो नहीं होगा, बस कि शायद इसका जो मेरे पास जो पूरा meaning है, वो आपके लिए नया होगा, scuba, scuba का मतलब है, self-contained underwater breathing apparatus, ये देखे होंगे आपने, ये मचली ऐसे टांग पहन के जो आते जाते हैं न, जो समुदर के अंदर जो गोदा खोर जो कहते हैं, गोदा खोर इंगलिश में कहते हैं, वो ये पहन के जाते हैं, और cylinder लागा जाते हैं, तो ये scuba diving कहते हैं, जो वो action perform करते हैं, तो ये मेरे पास छोटा किया गया है, इतने बड़े जो मेरे पास ये group of words हैं, कोई छोटा करके बो लागा है scuba, तो acronym है मेरे पास, अब आप ये बोल रहाँगे, या भी वी सम्च में नहीं आए, acronym और abbreviation क्या होता है, तो देखिए ये ये बात होती है, main बात ये होती है, कि आप ऐसे समझीए, कि मेरे पास जो abbreviation है, ठीक है, वो मेरे पास दो चीज ओती है, उसके दो types होते है, एक होता है आप मेरे पास initialism, एक होता है मेरे पास acronym, तो ये जो acronym और initialism, ये दोने ही मेरे पास application क्या type है, अब आप समझ जाएंगे कि every, every acronym is abbreviation सही है, इस बात को ध्यान दीजीगा क्यों जब आप बोलते हैं एवरी एब्रिवेशन इस एक्रानिम तो उसमें इनिशेलिजम भी आता है जो कि मेरे पास एक्रानिम नहीं है दोनों में पर डिफरेंट डिफरेंट है तो ये कन्फूजन रहती है तो question number हम discuss करते हैं पूचा गया है एक्रानिम का सिनोनिम 1,2,3,4 करके पूचा गया है मैं pause लेता हूँ आप तब तक सोचिए आशा करता हूँ आप ने अपना option चूज करिया होगा आप बोल्डर सोच रहोंगे कि option 3 तो होना चाहिए और मैंने बताया है कि यह क्या होता है मेरे पास initialism actually मैं technically यह होना ही यही चाहिए था कि उपर आपको acronym पे जगा है यहाँ पर initialism देने चाहिए और option आपका 3 टिक करते हैं पर यही खास चाहिए था है previous year question की series जो मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आपको best of फोर में से आपको best option चूज़ करना है जो मैं आपको option no.3 है question no.2 भी यही है SSEC CGL 2013 में one word substitution के रूप में पूछा गया है a word composed of the first letters of the words in a phrase आपने option 4 चूज़ करना है ठीक है उपर ही बता दिया गया है तो इसमें पॉस लेने की कोई या सोचने की कोई बंजाईशी नहीं बची है XSize में हम move on करते है XSize में हम पास आपको fill करना है right which is acronym और initialism धान जी कि मैंने आपकर abbreviation fill करने को नहीं बोला है क्योंकि दोने ही मेरे पाँ abbreviation तो आप फिल क्या करेंगे question number 3 आपको बताना है computer क्या है question number 4 सार क्या है and question number 5 आपको उंजाला बताना है question number 6 BCCI and question number 7 FSSAI के बारे में आपको बताना है मैं थोड़े दिर pause लेता हूँ आप screenshot ले लिजेगा आशा करता हूँ आपने screenshot ले लिया होगा screenshot लेने के बाद अब अपने answers कमेंट सेक्षिन में mention कीजेगा सही होगे तो मैं आपके comment को next video यानि part 6 में आपके comment को highlight भी करूँगा answer to part 4 हमरे पास आज जुगे है exercise के जो हमने पिछली वीडियो में पूछे थे तो इसका जो सही जवाब जू दिया गया है वह smile अगारे subscriber अंडा की है option number one का जो correct answer we are mean kind breathe option number two का correct answer is breath option number three का है मेरे पास breath option number four मेरे पास們 breath तो ये सारे ही मेरे पास किया है correct है मेरे पास है आपद देखिएगा जी जिसका सही है वो जरूर देखेगा इसको और गलत है तो उससे कुछ सीखेगा क्यों गलत है read apply and memorize आप करते रहिएगा और अपने concept को solidify कियेगा यहां पर जो मैंने स्टार्टिंग वीडियो से उसका द्यार हो वह एक्चल में क्या acronym है ठीक है initialism नहीं है चलिए फिर अपनी पानी को मैं आराम देता हूं और वीडियो को मैं यहीं पहरोगता हूं आपसे मिलते हैं अगले वीडियो अगले part 6 में आप आपसे मिलते हैं तब तक like share and subscribe करते रहिए और अपनी आस पास साफ सफाई रगिए अपनी सेहत का दियान रखिए और सही से सोईए और healthy रहिए तब तक के लिए goodbye and take care and shabah care